कोरोना महामारी को लेकर दूसरे राज्यों और शहरों में फंसे मजदूरों का घर जाने का सिलसिला लगातार जारी है। कोई पैदल तो कोई साइकिल के जरिए घर जा रहा है, कभी ट्रकों बसों से जाते मजदूर जगह जगह पर हादसों के शिकार होकर अपनी जान गंवा रहे हैं। लेकिन इस बीच यूपी के राज्यमंत्री Chaudhary Uday Bhan Singh ने मजदूरों को लेकर एक विवादित बयान दिया, जिसमें मंत्री ने कहा कि मजदूरों के साथ हमारी संवेदनशीलता है, मजदूरों के साथ हुए हादसे को किसी ने आमंत्रित नहीं किया। मंत्री यही नहीं रुके, उन्होंने कहा कि हमने जगह जगह स्टॉल लगाए, खाना बना रहे हैं, खिचड़ी बना रहे हैं, भट्टियां लगा रहे हैं, मजदूरों को वहीं रोक रहे हैं, लेकिन कुछ लोग रुक रहे हैं और कुछ लोग खेतों में से ऐसे भाग रहे हैं जैसे चोर और डकैत हों। हम उन्हें बुलाकर पानी पिला रहे हैं, कुछ मान रहे हैं, कुछ नहीं मान रहे हैं।
भुगत रहे हैं, रोजाना इसी काम को कर रहे हैं। हमने जगह जगह स्टॉल बना रखी है, खिचड़ी बना रहे हैं, खाना बना रहे हैं, भट्टियां लगा रहे हैं, वहीं रोक रहे हैं। कुछ लोग रुक रहे हैं, कुछ लोग नहीं रुक रहे हैं। खेतों में से भाग रहे हैं, मेड़ों पे से भाग रहे हैं, ऐसे भाग रहे हैं जैसे चोर और डकैत हैं। हम उन्हें बुला रहे हैं, पानी पिला रहे हैं, कुछ मान रहे हैं, कुछ नहीं मान रहे।
तो मंत्री जी का ये बयान बता रहा है कि रोजी रोटी गवा चुके लोगों के बारे में उनकी क्या राय है। अपनी जिंदगी की बाजी लगाकर जो लोग सब कुछ छोड़कर अपने घरों को जा रहे हैं, उन्हें पीने के लिए पानी और खाने का ताना देकर मंत्री जी चोर और डकैत से उनकी तुलना कर रहे हैं। ये दो तस्वीरें भी आपके सामने हैं। मंत्री जी का बयान आपने सुना, उन्होंने क्या कहा, और अब ये तस्वीरें देखिएगा कि कैसे जो मजदूर हैं वो बेबस हैं और इसी बेबसी में उनकी मजबूरी है कि वो पैदल चल रहे हैं। और इस बीच मंत्री जी चोर डकैतों से उनकी तुलना करते हुए नजर आ रहे हैं। मंत्री जी ये कह रहे हैं कि उन्होंने सब कुछ इंतजाम किए हैं, खाने का इंतजाम है, पानी का इंतजाम है, रहने का इंतजाम भी कर रहे हैं, लेकिन इस बीच जो मजदूर हैं वो ऐसे भाग रहे हैं जैसे कि चोर डकैत भागते हों। और जो हादसे हुए हैं उसको लेकर भी उनकी तरफ से कहा गया किसी ने आमंत्रण नहीं दिया है उन हादसों को। लेकिन हैरान करने वाली ये तस्वीर है, एक तरफ जहां मजदूर परेशान हैं, आए दिन तस्वीरें सामने आ रही हैं कि कितनी दिक्कतें मजदूरों को हो रही, छोटे छोटे बच्चे पैदल चल रहे हैं, दूसरी तरफ से मंत्री जी का इस तरीके का बयान आना वाकई में हैरान करता है कि कैसे आप इन गरीब मजदूरों को चोर डकैतों से कंपेयर कर सकते हैं। तो ये ताना जो है वो भी साथ साथ दे दिया गया है मंत्री जी की तरफ से कि खाने पीने का सारा इंतजाम तो हम कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद ये लोग ऐसे भाग रहे हैं जैसे कि चोर डकैत भाग रहे हों। संदीप इस वक्त हमारे साथ ज्यादा जानकारी के साथ जुड़ चुके हैं। संदीप, राज्य मंत्री का इस तरीके का बयान आना वाकई में हैरान करता है। एक तरफ सरकार लगातार कोशिशें कर रही है, मुख्यमंत्री बार बार ये कह रहे हैं कि कोई भी मजदूर पैदल ना चले, हम तमाम इंतजाम कर रहे हैं। दूसरी तरफ मुख्य यहाँ पर मंत्री साहब जो कहते हुए नजर आ रहे हैं, एक तरीके का ताना भी दे रहे हैं कि हम सब इंतजाम कर रहे हैं, और दूसरी तरफ चोर डकैतों से तुलना भी कर रहे हैं।
संदीप, आवाज मिल पा रही है आपको हमारी? चले, संदीप तक शायद हमारी आवाज नहीं जा पा रही है, लेकिन इस पूरी खबर की जब हम बात कर रहे हैं तो वाकई में खबर हैरान कर रही है यहाँ पर, और ये जता रही है कि मंत्री जी किस तरीके की संवेदनाएं रखते हैं मजदूरों के प्रति। संदीप हमारे साथ जुड़ चुके हैं। संदीप, आवाज मिल पा रही है आपको हमारी?
जी।
संदीप, जो बयान मंत्री जी का सामने निकल के आया है वो वाकई में हैरान कर रहा है कि एक तरफ मजदूरों की जो तस्वीर आए दिन हम देख रहे हैं वो वाकई में दिल को झकझोर रही है कि कैसे पैदल मीलों चल रहे हैं मजदूर, छोटे छोटे बच्चे रोते रोते पैदल चल रहे हैं। दूसरी तरफ मजदूर मंत्री साहब ये कह रहे हैं कि मजदूरों के लिए हम खाने पीने का इंतजाम कर रहे हैं, लेकिन मजदूर इस तरीके से भाग रहे हैं जैसे कि चोर डकैत हो।
देखिए शिल्पा, जो राज्य मंत्री हैं उदयभान चौधरी, उनका बयान असंवेदनशीलता की हदें पार कर रहा है। देखिए किस तरीके से वो कह रहे हैं।
चलिए रोकना चाहेंगे मैं आप, चलिए संदीप मैं आपको रोकना चाहूंगी। मंत्री साहब हमारे साथ खुद जुड़ चुके हैं, उदयभान सिंह साहब हमारे साथ जुड़ चुके हैं, राज्य मंत्री हैं। उदयभान सिंह साहब, बहुत स्वागत है आपका zee UttarPradesh UttaraKhand पर। आवाज मिल रही है सर आपको मेरी?
जी।
सर, ये बयान जो आपकी तरफ से सामने निकल के आया है, ये हम समझना चाहेंगे आपसे कि जो आप कह रहे हैं कि खाने पीने का आप इंतजाम कर रहे हैं और मजदूर जो है वो चोर डकैतों की तरह भाग रहे हैं।
नहीं, ऐसा है, बात को तोड़ मरोड़ दिया। ये लोग हम अपने प्राणों की परवाह किए बिना इन लोगों की सेवा कर रहे हैं
ठीक,
और इतना लाड़ प्यार दुलार हम दे रहे हैं, उसको कहीं भी किसी भी तरीके से कमी नहीं छोड़ रहे हैं। जितनी भी सुख में मेरे कार्यकर्ता, मेरी सरकार, प्रशंसक, समर्थक, समाज सेवी सब लोग सड़कों पर लग गए।
ठीक।
जितना कर सकते हैं उतना कर रहे हैं। मैं उद्योग मंत्री हूँ।
मंत्री साहब जी जी जी
उद्योग की धुरी श्रमिक होता है, श्रमिक उद्योग के प्राण है, तभी उनका कहीं हम लोग अपमान कर सकते हैं।
जी जी।
जीवन में कभी ऐसा संभव है क्या? लेकिन शब्दों का तोड़ना मरोड़ना बहुत आसान है।
सर, आपका बयान मैं आप ही को एक बार फिर से सुनवा देती हूं अगर आप चाहें तो। ये आप ही की तरफ से वर्डिक्ट सामने निकल के, आप अपना बयान पहले सुन लीजिए।
मेरी बात को आप मेरी बात को आप।
रोज भुगत रहे हैं, रोजाना इसी काम को कर रहे हैं। हमने जगह जगह स्टॉल बना रखी है, खिचड़ी बना रहे हैं, खाना बना रहे हैं, भट्टियां लगा रहे हैं, वहीं रोक रहे हैं। कुछ लोग रुक रहे हैं, कुछ लोग नहीं रुक रहे। खेतों में से भाग रहे हैं, मेड़ों पे से भाग रहे हैं, ऐसे भाग रहे हैं जैसे चोर और डकैत हैं। हम उन्हें बुला रहे हैं, पानी पिला रहे हैं, कुछ मान रहे हैं, कुछ नहीं मान रहे।
सर आप ही का बयान था, अब इसमें क्या तोड़ा गया है क्या मरोड़ा गया है ये आप बेहतर बता पाएंगे, लेकिन सर जो बात आप कह रहे हैं, लाड प्यार आप कर रहे हैं, मैं मान रही हूं सरकार की तरफ से तमाम कोशिशें की जा रही हैं, लेकिन जनता ने भी लाड प्यार के साथ आपको बैठाया है वहां पर और ये जिम्मेदारी है आपकी।
ये
आपसे उम्मीद नहीं करेंगे तो फिर किससे उम्मीद करेंगे?
नहीं कर रहे हैं ना, अपने जिम्मेदारी का निर्वहन पूरा कर रहे हैं, 100% अपने जिम्मेदारी का निर्वहन कर रहे हैं।
तो सर फिर ये जताना किस तरीके का कि ये भी इंतजाम हम कर रहे हैं, वो भी इंतजाम हम कर रहे हैं, उसके बाद भी चोर डकैतों की तरह भाग रहे हैं।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। हम उनको
सर आपके बयान से तो कम से कम जो भी सुन रहा है यही नजर आ रहा है।
अपने प्राणों से ज्यादा प्यार कर रहे हैं उनको। इस दोपहरी में पूरे दिन सड़कों पर खड़े होकर के उनका इंतजाम कर रहे हैं, और इससे ज्यादा क्या कर सकते हैं?
सर इस बयान को लेकर
सरकार पूरा इंतजाम कर रही है।
सर हम बिल्कुल मना नहीं कर रहे हैं, सरकार पूरे इंतजाम कर रही है, हम भी ये बात कह रहे हैं, लेकिन उसके बाद ये तस्वीरें आ रही हैं तो वाकई में सवाल तो खड़े होंगे सर।
इसके
चौधरी साहब
बावजूद भी आप तोड़ मरोड़ रहे हैं किसी के बयान को, क्या ये अच्छी बात है? मैं आपसे ही प्रश्न करना चाहता हूँ।
नहीं, चौधरी साहब मैं प्रश्न,
शब्दों का तोड़ना मरोड़ना, ये कलाकारी करना बहुत आसान है।
सर शब्दों को ना तोड़ा गया ना मरोड़ा गया, मैंने आपका बयान जैसा था वैसे ही आपको सुना दिया सर। मैं इसीलिए आपको मैंने बयान सुनाया कि क्या इसमें तोड़ा गया क्या इसमें मरोड़ा गया।
नहीं, अरे आप कहे जा रहे हैं, मेरी बात को भी तो समझने की कोशिश करिए।
बिल्कुल बोलिए सर, मैं आप ही की बात सुन रही हूँ।
शब्दों को तोड़ना मरोड़ना और नेगेटिविटी के लिए, नेगेटिविटी की ओर ले जाना, ये बहुत आसान है। मेरी भावनाओं को समझो, मेरी भावनाओं का आदर समझे आप। शब्दों का तोड़ना मरोड़ना तो बहुत आसान है।
चलिए ठीक है सर, हमारे साथ हमारे सहयोगी संदीप भी जुड़े हुए हैं, वो भी आपसे कुछ सवाल पूछना चाहते हैं। संदीप पूछेगा।
शिल्पा, एक सवाल मेरा है। मंत्री जी, इन्हीं मजदूरों ने आपकी सरकार बनाई थी, तो आज ये आपके लिए चोर और डकैत हो गए? पहला सवाल तो ये है।
नहीं, ये किसने कहा है?
और दूसरा, आपको मालूम है किस तरीके से ये
ये आप ही कह रहे हैं ना, ये आप कह रहे हैं। मैं फिर से कह रहा हूं, ये हमारे प्राण है, हमारे हृदय की सांस है, ये आप कह रहे हैं ना, मैंने कहा
आपने तुलना तो उनकी चोर और डकैतों से की है ना?
नहीं नहीं, आप जबरदस्ती कहलवा रहे हैं ना मेरे से,
आप सड़कों पे आए हैं,
नहीं सर, मैंने आपको
जबरदस्ती कह रहे हैं।
आप सड़कों पे देख रहे हैं उनको, आपने किसी से बात की?
संदीप एक सेकंड, चौधरी साहब मैंने आपको अभी आपका बयान सुनवाया, आप कम से कम टेलीविजन पर तो झूठ ना बोलिएगा सर। अभी मैंने आपका बयान सुनवाया आपको जिसमें आपने ही चोर डकैतों से कंपैरिजन करा इन मजदूरों का। चौधरी साहब आवाज मिल रही है? तो चलिए, राज्य मंत्री साहब ने फोन ही काट दिया है। संदीप, बेहद हैरानी वाली बात है कि अपनी ही बात को डिनाई करते हुए भी नजर आ रहे हैं। खेत तो खैर नजर नहीं आ रहा कहीं भी उनकी बातों में, और ऊपर से जो बयान हम सुना रहे हैं उस पर भी वो ये कह रहे हैं कि उन्होंने कहा ही नहीं है, तोड़ मरोड़ कर इसे रखा गया है।
देखिए शिल्पा, बहुत गैर जिम्मेदाराना बयान था ये, और योगी सरकार की जितनी मेहनत पिछले 1.5 महीनों में की जा रही है उस पर ये पानी फेर देगा। ये इस पर राजनीति होगी, क्योंकि विपक्ष चाहे सपा हो या फिर कांग्रेस हो, इसको हाथों हाथ लपेटेगा, क्योंकि मजदूरों का मुद्दा पूरे देश में इस समय सबसे बड़ा है। हर सरकार कोशिश कर रही है, पूरी ताकत झोंक रही है ताकि मजदूरों को सही सलामत उनके घरों तक पहुंचाया जाए। इस तरीके के बयान पूरी जो सरकारी सिस्टम है, जो अधिकारी लगे हुए हैं, जो पुलिस के कर्मचारी लगे हुए हैं, जो तमाम व्यवस्था में हैं, उनका भी मोरल डाउन कर देता है कि एक तरफ जो सरकार के मंत्री हैं, राज्य मंत्री हैं, वो कह रहे हैं कि ये जो चोर डकैतों की तरह भाग रहे हैं, निश्चित तौर पर वो भाग रहे हैं, वो जा रहे हैं, वो छुप के जा रहे हैं, क्योंकि उनको अपने घरों को जाना है। जब सरकार की तरफ से व्यवस्थाएं नहीं होंगी या सरकार की तरफ से उतनी व्यवस्थाएं नहीं हो पाएंगी, और ये मंत्री हैं वो भी MSME उद्योग के, जिसको लेकर पिछले एक महीने में योगी सरकार टॉप सबसे बड़ी प्राथमिकता के आधार पर इसको फिर से चालू करने की बात कर रही है। हमने पहले भी बताया था शिल्पा कि 15 से 20 लाख MSME उद्योग हैं, कितने बड़े रोजगार का के क्षेत्र है।
बिल्कुल, वाकई में संदीप, इस तरीके का बयान आना गैर जिम्मेदाराना है, अपनी ड्यूटी निभाते हुए जताना और गैर जिम्मेदाराना है। बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी हमें देने के लिए संदीप।